नमस्कार, राम राम साहब। VICS Classes की Grammar सीरीज़ में आपका स्वागत है। Grammar में अभी तक हम जो कर चुके हैं वो शुरू के बेसिक्स, पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होते हैं, types of sentences, building blocks, फिर नाउन में नाउन की स्थिति का अध्ययन, subjective case, objective case. Subject में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें निकल के आई, ऑब्जेक्टिव केस में तो वहाँ सब्जेक्टिव केस, ऑब्जेक्टिव केस पढ़ते समय पता लगा कि नाउन दिखाई कहाँ कहाँ देगी, वर्ब के सब्जेक्ट के तौर पे या प्रेपोजिशन या वर्ब के ऑब्जेक्ट के तौर पे। नाउन की तीन फिक्स जगह होती हैं। बाकी जो अलग जो कुछ हैं उपाय, वो जैसे लिंक वर्ब के साथ कॉम्प्लीमेंट के तौर पे, वो सारी चीज़ें सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, वो टर्मिनोलॉजी बेसिकली उन लोगों के लिए होती है जो खासकर जो सेकंड ग्रेड, थर्ड ग्रेड इनकी तैयारी करते हैं या फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करते हैं, आरपीएससी के या स्टेट लेवल के या टीचर्स के जो एग्ज़ाम हैं उनके वीडियोज़ मैंने अभी तक नहीं बनाए हैं। इन केस अगर इफ़ इफ़ टाइम डिमांड्स और अगर वैकेंसीज आती हैं तो वो वीडियोज़ भी मैं बनाऊंगा ताकि स्टूडेंट्स की, आरपीएससी के स्टूडेंट्स के लिए भी हेल्प हो सके। बीइंग ऑनलाइन, आपके ऑनलाइन आने से सबसे अच्छी जो मदद मिलती है वो ये मिलती है कि ऑनलाइन आने से दायरा बढ़ जाता है। अभी तक एज ए टीचर मेरे पास काफ़ी पर्टिकुलर दायरे में सिमट के रह गया था, banking, SSC and all that. So range CAT से लेके और आरपीएससी तक किसी भी स्टूडेंट को पढ़ाया जा सकता है स्टेट लेवल के एग्जाम्स के। तो उसमें थोड़ा सा उनके सिलेबस में और टाइप्स ऑफ क्वेश्चन के हिसाब से थोड़ा सा आपको सिलेबस को ट्वीक करना पड़ता है, फिर चीज़ें एडजस्ट हो जाती हैं। तो अभी जो है मैं जनरल स्टूडेंट्स जो एलडीसी की, एसएससी की, बैंकिंग की या बेसिक जैसे मैनेजमेंट के एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, उनमें बेसिक आइडिया के लिए ये वीडियोस बनाए जा रहे हैं। तो नाउन का जो तीसरा इंपॉर्टेंट केस है वो आपका आता है Possessive Case. Possessive Case से पहले हमने इंट्रोडक्शन टू नॉन फाइनाइट भी पढ़ा। वर्ब के दो फिक्स कार्य, आपका जो टेंस का निर्माण करना, नंबर के साथ एग्री होना फाइनाइट है। उसके अलावा जो भी कार्य करे, सब्जेक्ट बन जाए, ऑब्जेक्ट बन जाए, एडजेक्टिव का कार्य करे, उनको हम कहते हैं नॉन फाइनाइट्स। वो हम आ, कल के लेक्चर में पढ़ चुके हैं। आ, आगे हम बढ़ें उससे आ, पहले Possessive Case में कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रख लेनी है। Possessive Case वैसे तो बहुत लेंदी चैप्टर होता है, लेकिन कुछ बेसिक से मैं जो डिस्कस करूंगा आपको क्वेश्चंस को हैंडल करने में बड़ी मदद करने वाले हैं। तो आगे बढ़ें उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए। आप लोग शेयर कम कर रहे हैं, इसको थोड़ा शेयर करिए ताकि मैं आपकी हेल्प कर पाऊँ, आप मेरी हेल्प करिए, एज सिंपल एज दैट। तो आगे बढ़ते हैं इसमें आपका Possessive Case. Possessive Case और जेनेटिव केस क्या होता है? किसी का पोजीशन, ऑनरशिप, ऑथरशिप, ओरिजिन और काइंड इत्यादि दर्शाता है, इसको Possessive Case में होना कहते हैं। जैसे कालिदास's प्ले, The play written by Kalidas, mother's love, the love felt by a mother, prime minister's speech, the speech delivered by uh, the prime minister, Mr. Singh's house, uh, the house where Mr. Singh lives, Vidhi's school, the school where Vidhi goes, a children's playground, a playground for children, a month's holiday. Means आप सब में आप नोटिस कर रहे होंगे कि Possessive Case जो है वो बेसिकली एपिस्ट्रोफी एवं एस लगाकर बनाए जा रहे हैं। तो Possessive Case का मतलब है कि किसी का कुछ, मेरा कुछ, फलाने का कुछ, रमेश का, दिनेश का, महेश का, वॉट एवर, यू नो, जहाँ पे किसी व्यक्ति से कुछ, जगह से कुछ बिलोंग करता है, किसी जीव से कुछ बिलोंग करता है, उसको हम आ, कहते हैं Possessive Case। तो Possessive Case जो होता है मूल रूप से हम अगर बात करें तो कुछ डिस्कशंस में करना चाहूँगा। Possessive Case जो है उसके अगर हम फॉर्मेशन की बात करें कि दिखता कैसा है, तो एक तो है आपका, अगर हम बात करें वरुण्स फैमिली, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो एपोस्ट्रोफी एवं एस लगाकर Possessive Case बनाया जाता है पहला। तो Possessive Case बनाने का पहला उपाय क्या है, आप एपोस्ट्रोफी एवं एस लगाकर बनाते हैं। दूसरा क्या है, आप ऑफ का प्रयोग करते हैं, द फैमिली ऑफ वरुण, तो इसका हम Possessive Case बनाते हैं ऑफ का प्रयोग करके, नाउन ऑफ नाउन से, नाउन या प्रोनाउन भी हो सकता है, ऑफ नाउन या प्रोनाउन अगेन जो भी है, यहाँ पे नाउन है तो प्रोनाउन भी आ सकता है। तो दो मेथड आपके पास Possessive Case बनाने का, एक तो ऑफ का प्रयोग कर सकते हैं जुड़ाव दर्शाने के लिए, या किसी प्रीपोजिशन का दूसरी का भी प्रयोग हो सकता है कई बार। लेकिन यहाँ पे दूसरा जो है आपका एपोस्ट्रोफी एवं एस लगाकर आप Possessive Case बनाते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे अगर एग्जाम्पल लूँ तो आपके सामने अगर मैं बोलूँ डॉग्स टेल, तो यहाँ पे आप ऐसे भी लिख सकते हैं the tail of a dog, कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं the tail of a dog. तो दो तरीके से आपने Possessive Case बनाया। अब Possessive Case बनता तो है, लेकिन इसमें दिक्कत कहाँ कहाँ आती है, फिर क्वेश्चन कहाँ कहाँ बनते हैं। तो Possessive Case का जो पहला सिद्धांत होता है, हम कहते हैं भैया एपोस्ट्रोफी एम एस लगाकर हम Possessive Case बना लेते हैं। लेकिन कई बार आप Possessive Case में जब लगाते हैं तो किसी भी वर्ड के एंड में, एंड में S, S H, C, C E या सी एच आकर हिसिंग साउंड देते हैं। अब ये हिसिंग साउंड क्या होता है? हिसिंग साउंड होता है स, श या स की ध्वनि तो वर्ड क्या हो, भले सिंगुलर हो भले प्लूरल हो, जहाँ पे स या श की ध्वनि आ जाती है, जहाँ पे स या श की ध्वनि आ गई, वहाँ Possessive Case बनाते समय केवल एपोस्ट्रोफी का प्रयोग होगा। केवल क्या होगा आपका, एपोस्ट्रोफी का प्रयोग होगा, नो एस, एस का प्रयोग नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूँ कि फॉर जस्टिस सेक, तो ये गलत हो जाएगा, आप इसको लिखेंगे फॉर जस्टिस, ये वाला करेक्ट हो जाएगा। अगर कोई आपको बोलता है बॉयज़ हॉस्टल, तो अगर वो ऐसे बोलता है बॉयज़ हॉस्टल, तो गलत हो जाएगा, आपको लिखना है बॉयज़ हॉस्टल, तो ये करेक्ट होगा, सॉरी ये रॉन्ग होगा, ये करेक्ट होगा। तो दूसरा इसका जो इम्पॉर्टेंट जो फैक्टर आपको ध्यान में रखना है कि ज़्यादातर क्वेश्चन इसी पे कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम्स में, मैंने देखे हैं कि एपोस्ट्रोफी एम एस लगाकर Possessive Case हम बनाते समय हिसिंग साउंड का ख्याल रखना है। हिसिंग साउंड में क्या होता है, बेसिकली हिसिंग साउंड में स श की ध्वनि अगर उसमें है तो आप केवल एपोस्ट्रोफी का प्रयोग करेंगे, एस का प्रयोग नहीं करेंगे, जैसे इन एग्जाम्पल्स में हमने देखा है। उसके बाद अगली जो चीज़ आती है कि कई बार मान लीजिए पर्सन का, किसी व्यक्ति का नाम आ जाए, तो जैसे मैं लिखूं यहाँ पे, अ, सुरेश's हाउस, तो ये करेक्ट होगा। अगर किसी व्यक्ति का जगह का अगर नाम आया है और उसमें अगर स श की ध्वनि है तो एपोस्ट्रोफी एस लगा सकते हैं, वो गलत नहीं होगा, ये एक्सेप्शन है। लेकिन इसमें एक और चीज़ ध्यान में रखने की है, जो हिस्टोरिकल नेम्स हैं, इंडियन हिस्टोरिकल नेम्स नहीं, कुछ बच्चे कहते हैं कि सर कालिदास भी तो हिस्टोरिकल नेम है, हिस्टोरिकल जो नेम्स हैं, फॉर एग्जाम्पल जैसे मैं कहूँ जीसस क्रूसिफिक्शन, जीसस को सूली दी गई थी तो उसमें जीसस क्रूसिफिक्शन बोलते हैं, जीसस सरमन बोलें तो उसमें केवल एपोस्ट्रोफी का प्रयोग करते हैं। जैसे आपके पास पाइथागोरस थ्योरम है तो उसमें भी आप ध्यान रखिएगा केवल एपोस्ट्रोफी का प्रयोग होता है। तो ये पहली बात हुई अपनी Possessive Case से संबंधित। पहली बात क्या हुई, पहला इसका सिद्धांत क्या कहता है, एपोस्ट्रोफी एस लगकर बनेगा।
लेकिन साथ में ये भी ध्यान रखना है कि इसमें नाउन ऑफ नाउन का प्रयोग भी हम कर सकते हैं, दोनों तरीके से लिखा जा सकता है। नाउन ऑफ नाउन यूनिवर्सल होता है, कहीं पे भी यूज़ कर लो। एपोस्ट्रोफी एस वाले के नियम होते हैं। तो पहला क्या है, पहला नियम ये है कि अगर हिसिंग साउंड आ जाए, शय शय की ध्वनि, तो हमें केवल एपोस्ट्रोफी का प्रयोग करना है, एस का प्रयोग नहीं करना। एक चीज़ का ये ध्यान रखना है। लेकिन व्यक्ति का नाम आए, जगह का, यानी प्रॉपर नाउन अगर आ जाती है तो उसमें अगर एस शय शय की ध्वनि होने के बावजूद एपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग हो जाएगा। लेकिन फिर वहीं एक पंगा और आता है इसमें, हिस्टोरिकल जो नेम्स हैं उसमें मैंने देखा है कंटिन्यूसली बुक्स में, नॉवेल्स में, इवन ओल्ड लिटरेचर में, लिटर-, करंट लिटरेचर में भी इनमें केवल एपोस्ट्रोफी का प्रयोग होता है। तो इसको लेके कहीं कंफ्यूज ना हो। हमें एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो बहुवचन या ऐसा शब्द जैसे जस्टिस हुआ, कंसाइंस हुआ, ठीक है, गुडनेस हुआ, या फिर, आ, जैसे वर्ड हुए, बॉयज़ हुआ, गर्ल्स हुआ, उनके लिए। लेकिन जैसे बहुवचन मैन हुआ, पीपल हुआ, तो उनमें, अ, जो है एपोस्ट्रोफी एस दोनों लगेंगे क्योंकि स श की ध्वनि नहीं है। तो इसका एक वचन बहुवचन से लेना देना नहीं है। अंतिम लेटर की ध्वनि में हिसिंग साउंड नहीं होना चाहिए, व्यक्ति के नाम में हो सकता है प्रयोग। ये आपका पहला पॉइंट है। अब इसमें जो दूसरा जो एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है वो आता है living beings versus lifeless objects. ठीक है, ये पॉइंट बीइंग शब्द मुझे बड़ा तंग करता है अधूरी, अ, होने की वजह से। इसके चक्कर में मैंने एक एडमिशन भी खोया हुआ है, मुझे अच्छे से याद है। किसी स्टूडेंट ने कहा कि बी में कभी आईएनजी नहीं लग सकता। मैंने कहा भाई मैं ये नाउन है, लेकिन वो भाई साहब नहीं माने। कहीं बड़े कोचिंग से पढ़ के आए थे, दिमाग में भर लिया उन्होंने। तो कई बार क्या बड़ी दिक्कत हो जाती है बच्चे को समझाने पे। बीइंग का मतलब होता है जो अस्तित्व में है, जो जीव है उसको बीइंग कहा गया है, एंटिटी को बीइंग कहा गया है। तो यहाँ पे नाउन है, यानी कि अगर मैं कहूँ लिविंग बीइंग होते हैं सजीव और ये होते हैं निर्जीव। तो अगर हम Possessive Case की बात करें तो सजीवों का बनता है, निर्जीवों का नहीं बनता। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ यहाँ पे बफेलोज लेग तो बन जाएगा, लेकिन अगर मैं बोलूँ चेयर्स लेग तो नहीं बनेगा। तो इसकी जगह आपको क्या लिखना पड़ेगा, the leg of, the leg of a chair या द चेयर, व्हाटएवर, किसी पर्टिकुलर की तरफ इशारा करें तो द भी आ सकता है। तो अभी आर्टिकल की तरफ ज़्यादा फोकस करने की आवश्यकता नहीं है। या फिर मैं बोलूँ अगर किसी, अ, प्रेम्स फैंस, बन सकता है, प्रेम के फ़ैन है, प्रेम व्यक्ति है। लेकिन अगर हम ये कहें कि प्रेम्स फैंस के अलावा अगर हम ये कहें कि आपका फैंस ब्लेड्स, फैंस ब्लेड्स पंखे की ताड़ी, अब पंखा जो है वो उसकी ताड़ी का नहीं बनेगा, पंखा निर्जीव है, तो हम बोलेंगे the blades of a fan. इस तरीके से हम रिप्रेजेंट करते हैं। दूसरा इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट वो आता है कि भैया अगर आप लिविंग बीइंग्स का Possessive Case बना सकते हैं, बनाते हैं तो बना सकते हैं, लाइफलेस का Possessive Case नहीं बनता। अब यहीं से इसके एक्सेप्शन शुरू हो जाते हैं और पूरा का पूरा ये चैप्टर जो है वो एक्सेप्शंस में चलता है फिर। तो यहाँ पे इसका जो पहला एक्सेप्शन आता है वो ये आता है श्रीमान कि आप जो है Possessive Case बनाते समय जो ध्यान रखने की चीज़ है वो ये है कि आप पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स का Possessive Case बना सकते हैं। अब ये पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स क्या होते हैं? पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स होते हैं व्यक्तियों की तरह जिन्हें हम ट्रीट करते हैं। ये दोनों तरह के होते हैं, मस्कुलिन और फेमिनिन, दोनों तरह के, स्त्रीलिंग एवं पुल्लिंग। मस्कुलिन उसमें होती है जिसमें स्ट्रेंथ या वायलेंस का भाव हो, स्ट्रेंथ या वायलेंस का भाव हो, उसे हम क्या कहते हैं? वायलेंस का भाव, उसे हम कहेंगे मस्कुलिन। फेमिनिन उसको कहेंगे जिसमें ब्यूटी, सुंदरता का भाव हो, मर्सी का भाव हो, काइंडनेस का भाव हो, टेंडरनेस यानी सॉफ्टनेस का भाव हो, उसको हम कहते हैं भैया आपका फेमिनिन ऑब्जेक्ट्स। अब चीज़ों को इन्होंने पर्सनिफाइड, कुछ लोग बोलते हैं पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट, डिग्निफाइड ऑब्जेक्ट, यानी वस्तुएँ जिन्हें हम व्यक्ति की तरह ट्रीट करते हैं, जैसे चंदा मामा। तो ये दो तरीके आते हैं। मस्कुलिन में वो आते हैं जैसे आपका हो गया वॉर हो गया, ठीक है, वायलेंस भी उसी में आ जाता है आपका, समर हो गया, ठीक है, विंटर हो गया, डेथ हो गया। इधर आ जाते हैं आपके शिप है, मून है, लिबर्टी है, नेशन है, बहुत से हैं, आप नोट्स में देख सकते हैं इनको। तो ये जो होते हैं ये फेमिनिन होते हैं, ये मस्कुलिन होते हैं। अब इन जो पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स हैं इनके मामले में आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है। वो ये है कि जो पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स हैं उनमें मस्कुलिन और फेमिनिन दोनों तरह के ऑब्जेक्ट होते हैं। जिनमें जो आपको ध्यान रखना वो ये याद रखना है कि इनके साथ आप पर्सनल प्रोनाउन ही या शी का भी प्रयोग कर सकते हैं। The sun Is showing his fury, the ship has lost all her crew. तो यहाँ पे हमने हर का और हिज का प्रयोग किया है, यानी पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स में पर्सनल प्रोनाउन ही और सी का प्रयोग भी हो सकता है। एक तो ध्यान रखने की ये चीज़ है। दूसरा, इनका Possessive Case बनाया जा सकता है। जैसे अगर मैं कहूँ sun's rays, moon's beauty, nation's heroes, तो इस तरीके से हम इनका पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स का जो है आराम से Possessive Case बना सकते हैं। तो आज हम यहीं रुकेंगे। तीन चीज़ें हमने पढ़ी Possessive Case के बारे में। आ, पहला हमने ये पढ़ा कि एपोस्ट्रोफी एस लगाकर बनाते हैं, लेकिन हिसिंग साउंड हो तो केवल एपोस्ट्रोफी लगेगी, एस का प्रयोग नहीं होगा। पर्सनल प्रोनाउन में हिसिंग साउंड है तो एपोस्ट्रोफी एस दोनों लग जाता है, लेकिन हिस्टोरिकल नेम्स में उनको अवॉइड किया जाता है। Don't know the reason but yes this has been the trend so far. फिर दूसरा अगला जो आपका पॉइंट आता है वो आता है आपका कि भैया सजीवों का Possessive Case बनता है, निर्जीव का नहीं बनता। लेकिन यहीं से सजीव और निर्जीव की लड़ाई आगे बढ़ती है, तो इसमें आपका आता है कि पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स का भी बन जाता है। पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स और डिग्निफाइड ऑब्जेक्ट्स कौन से होते हैं? जिसे हम मनुष्य की तरह ट्रीट करते हैं। अब ये भी दो तरह के हैं, मस्कुलिन फेमिनिन। जैसे वॉर है, सन है, ये जो आपकी जो है समर है, विंटर है, डेथ है, ये क्या होता है आपको, क्या है पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स मेल के तौर पे मस्कुलिन, चूँकि इसमें हिंसा का भाव होता है, प्रेम होता है, सॉफ्टनेस होता है, जैसे जहाज़ है, चंदा है, चाँद है, देश है, ठीक है, आपका ऑटम है, स्प्रिंग है, बहुत एक लिबर्टी है, मर्सी है, नेशन स्टेट, ये सारे के सारे फेमिनिन के तहत आते हैं, क्योंकि इन्हें हम संरक्षण देने वाला मानते हैं। तो इनमें ही या शी का प्रयोग भी हम कर सकते हैं इनकी जगह, क्योंकि जब इनको पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट के तौर पे ट्रीट कर रहे हो, अब ट्रीटमेंट पे डिपेंड करता है। अगर आप वस्तु के तौर पे ट्रीट कर रहे हैं तो उसको हम बोलेंगे ये वस्तु है। अगर पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट के तौर पे तो हम व्यक्ति की तरह ट्रीट कर रहे हैं तो यहाँ पे ही और शी का प्रयोग हम कर सकते हैं। रीड केयरफुली, बहुत बार आपके लिटरेचर में, न्यूज़पेपर्स में इनके बारे में आता है, स्टोरीज में खासकर आप देखने को मिलेगा आपको। तो ये आगे का जो पार्ट है उसको आपको समझने के लिए आपको पीछे के वीडियोस भी आपको देखने पड़ेंगे। तो go back to all the videos of grammar. ज़्यादा लेंदी वीडियो नहीं है, पाँच दस, पाँच दस, पंद्रह, दस पंद्रह, दस पंद्रह मिनट के वीडियोस हैं, उनके कॉन्सेप्ट्स को आप धीरे धीरे समझें आ, और इसको अप्लाई करने की कोशिश करें, बुक्स में साथ लेके बुक्स में पढ़ें कि क्या क्या डिटेल्स दी हैं। चूँकि बुकिश लैंग्वेज से पढ़ाया नहीं जा सकता तो बहुत सी एक्स्ट्रा डिटेल्स भी आपके सामने आ रही होती हैं, तो इनको अपने उसमें इनकॉर्पोरेट कर लीजिए। रीडिंग पे खासकर फोकस करिए, क्योंकि reading can save your life big way. Thank you so much, may God bless you all. Ram Ram सा, नमस्कार।